हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है बफर विलयन और काफी महत्वपूर्ण है मेरे भाइयों। इलेवेंथ क्लास में आप और दोस्तों ये बीएससी में भी बफर विलयन का टॉपिक मिल जाएगा आपको। तो आगे चलकर ग्रेजुएशन करेंगे, वहां भी काफी महत्वपूर्ण है, तो आप लोग इसे अच्छे से तैयार कर लेना यार, ठीक है। सभी के सभी भाइयों से कहता हूं इसका नोट्स बना ली। मैं जितना लिखाता हूं दोस्तों, यदि आप उसमें बीएससी में भी इतना लिखेंगे बराबर नंबर मिलेंगे, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो दोस्तों यदि अच्छा लगे तो प्लीज लाइक जरूर करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, और यदि नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन भी प्रेस कर लो ताकि वीडियो का, वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए देखते हैं दोस्तों बफर विलयन, ठीक है। बहुत ईजी है दोस्तों, समझेंगे। बफर विलयन उसे दो प्रकार के होते हैं, अम्लीय बफर विलयन और क्षारीय बफर विलयन। दोनों को अपन विस्तृत समझेंगे, है ना। तो चलिए देखते हैं दोस्तों सबसे पहले बफर विलयन की परिभाषा। बफर विलयन वही विलयन दोस्तों जिनमें तनु करने पर या जिनमें अम्ल या क्षार की अल्प मात्रा मिला देने पर pH मान में कोई अंतर नहीं पड़ता। pH मान क्या दोस्तों? पावर ऑफ हाइड्रोजन। pH मान की अवधारणा से संबंधित एक वीडियो मैंने बना दिया है, आप लोग प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहां पर क्रम से वीडियो मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, सोचने की चिंता नहीं है दोस्तों, है ना। तो बफर विलयन के लिए आपको थोड़ा सा pH मान जरूरी है जानना कि क्या है, तो उसा, उसे आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो बफर विलयन है क्या दोस्तों? एक ऐसा विलयन जिसमें तनु करने के लिए या थोड़ा सा अम्ल या क्षार मिला दें तो उसके pH मान में कोई परिवर्तन ना हो, उसके pH मान में कोई परिवर्तन ना हो, तो दोस्तों ऐसे विलयन कहलाते हैं बफर विलयन। चीजें क्लियर हो गए दोस्तों। बफर विलयन क्या है? ऐसे विलयन जिनमें अल्प मात्रा में अम्ल या क्षार मिला दें, जिनमें दोस्तों अल्प मात्रा में अम्ल या क्षार मिला दें तो उसके pH मान में कोई परिवर्तन ना हो, वो कहलाता दोस्तों बफर विलयन। बफर विलयन मतलब कोई परिवर्तन ना हो, समझ रहे हैं ना, जिसके pH मान में कोई परिवर्तन ना हो वो कहलाता क्या दोस्तों? बफर विलयन कहलाता है। अब दूसरे शब्दों में हम परिभाषा क्या दे सकते हैं दोस्तों कि बफर विलयन वही विलयन होते हैं जिनका pH मान निश्चित होता है, मतलब परिवर्तित नहीं होता, जिनके रखे रहने या जिनके जिनको पानी में मिलाने पर कोई अंतर नहीं पड़ता। कहने का मतलब दोस्तों कुछ देर तक उनको हम रख दें तो उनके pH मान में कोई परिवर्तन नहीं हुआ नॉर्मल से, है ना, तो दोस्तों कहलाते हैं बफर विलयन। तीसरा है अल्प मात्रा में अम्ल या क्षार मिलाने पर भी pH मान का अंतर नगण्य हो, मतलब थोड़ी सी pH मान मिलाएं और सॉरी अम्ल या क्षार मिला दें फिर भी pH मान में परिवर्तन ना हो। तो ये दोस्तों ये भी परिभाषा मान्य है, आप दो में से कुछ भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ये शॉर्टकट है दोस्तों कि pH मान निश्चित होता है, है ना, जिनके रखे रहने पर या पानी में मिलाने पर भी कोई अंतर नहीं पड़ता, ठीक है। अल्प मात्रा में अम्ल या क्षार मिलाने पर भी pH मान का अंतर नगण्य होता दोस्तों, तो कहलाता क्या दोस्तों? बफर विलयन। क्लियर दोस्तों? तो बफर विलयन की परिभाषा तो आप समझ ही गए होंगे। अब देखते हैं दोस्तों सबसे पहले अम्लीय बफर विलयन और इसके बाद क्षारीय बफर विलयन। तो बफर विलयन दो प्रकार के होते हैं। अब क्वेश्चन कैसे आएगा, बफर विलयन को आप, बफर विलयन से आप क्या समझते हैं, बफर विलयन के बारे में है ना टिप्पणी लिखिए या प्रकार सहित समझाइए। यह क्वेश्चन आ सकता है बफर विलयन किसे कहते हैं, अम्लीय बफर विलयन और क्षारीय बफर विलयन को उदाहरण सहित समझाइए। तो दोस्तों इन सारी चीजों को आपको समझाना रहेगा, ठीक है, क्लियर है। तो देखिए दोस्तों अम्लीय बफर विलयन, अम्लीय बफर विलयन कैसे प्राप्त होते हैं दोस्तों, दुर्बल अम्ल एवं उसी के प्रबल क्षार से बने लवण से मिश्रित विलयन को, है ना, कहते हैं दोस्तों अम्लीय बफर विलयन। मतलब दोस्तों अम्लीय जो बफर विलयन होता है वो दुर्बल अम्ल एवं इसके प्रबल क्षार से बने लवण के मिश्रित विलयन होते हैं। मतलब एक दुर्बल अम्ल है और प्रबल क्षार है, इनसे जब मिलता है दोस्तों तो जो आपके पास विलयन प्राप्त होता है उसे कहते हैं दोस्तों क्या, उसे कहते हैं अम्लीय बफर विलयन। अम्लीय बफर विलयन क्या है, अम्लीय बफर विलयन दुर्बल अम्ल आपके पास कोई भी, जैसे दोस्तों दुर्बल अम्ल आपके पास क्या है, एसिटिक अम्ल है ना, और दोस्तों उसी एसिटिक अम्ल से बना लवण जैसे सोडियम एसीटेट। अब इन दोनों को जब हम मिला देते हैं दोस्तों तो हमें हमारे पास एक विलयन प्राप्त होता है जिसे कहते हैं अम्लीय बफर विलयन। मतलब अल्प मात्रा में हमने इसमें अल्प क्षार या अम्ल मिलाया दोस्तों, फिर भी कोई परिवर्तन ना हो, है ना, तो बफर विलयन कहलाता है। अब यहाँ पर अम्लीय बफर विलयन, तो अपन ने एक अम्लीय दुर्बल अम्लीय लिया और उसी से एक बना हुआ प्रबल क्षार लिया और दोस्तों इनको दोनों को मिला दिया हमने, तो हमें एक लवण प्राप्त हुआ जिसे बोलते हैं दोस्तों अम्लीय बफर विलयन। अब दोस्तों इनको चलिए देखते हैं रिएक्शन कैसे होता है। तो इसकी क्रियाविधि कैसे समझेंगे। जैसे दोस्तों एसिटिक अम्ल का सूत्र होता है C H three C double O H. जब अपघटित होता है दोस्तों तो होता क्या है, C H three C double O negative होता है और एच पॉजिटिव होता है। अब दोस्तों यहाँ पर दुर्बल अम्ल हमने लिया है तो कम आयनित होगा, ये क्या होगा, कम आयनित होगा, याद रखिएगा। और दोस्तों सोडियम एसीटेट की बात करूं, C H three C double O H है, है ना, ये दोस्तों प्रबल क्षार है, मतलब यानी है दोस्तों सोडियम एसीटेट है, तो C H three C double O negative है और एन ए पॉजिटिव है, ये अधिक आयनित होता है, ये अधिक आयनित होता है। समझिए दोस्तों, इनको आपको समझना है कि है क्या चीज इसमें। अब होता क्या है दोस्तों, जब इसमें कोई अम्ल मिलाते हैं, अम्लीय बफर विलयन पढ़ रहे हैं, जब अम्ल मिलाते हैं तो दोस्तों यहां पर इसका अपघटन कम मात्रा में होता है, समझ रहे हैं ना, इसलिए एच पॉजिटिव आयन का सांद्रण कम होता है। एच पॉजिटिव आयन का जो सांद्रण होता है दोस्तों क्या होता है, कम होता है। जब कम आयनित होगा तो सांद्रण तो कम होगा, इतना क्लियर दोस्तों, मतलब ये अपरिवर्तित रूप में रहता है। लेकिन जैसे ही कोई अम्ल आया और C H three सी डबल ओ निगेटिव से क्रिया किया और दोस्तों बनाता क्या है, जैसे एच पॉजिटिव आया और क्रिया करके C S three C double O H बना लिया। तो जितना ये अपघटित होता है उतना मात्रा में ये दोस्तों बनते जाता है कोई भी अम्लीय पदार्थ मिलाने से, जिससे दोस्तों इसके pH मान में कोई परिवर्तन नहीं होता और pH मान क्या होता है, स्थिर बना रहता है। चीजें समझें, इसका कम आयनित होता है इसलिए एच पॉजिटिव आयन का सांद्रण कम होता है, इसका अधिक आयनित होता है, अधिक आयनित होता है। जब भी दोस्तों कोई हम अम्ल मिलाते हैं तो यहाँ से अम्ल, अम्ल में से एच पॉजिटिव आता है और यहाँ पर C S three C double O negative से क्रिया करके C S three C double O H बना लेता है। मतलब जितना ये अपघटित होता है उतना ये बनता जाता है, जिससे दोस्तों साम्यावस्था बनी रहती है और जो हमें मिलता है एक विलयन उसे कहते हैं अम्लीय बफर विलयन। मतलब इसमें अल्प मात्रा में कोई भी अम्लीय पदार्थ मिला देने पर भी pH मान में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। क्लियर दोस्तों? अब अपन को चर्चा करना दोस्तों क्षारीय बफर विलयन। अब देखिए मैं समझा देता हूं, आसान है दोस्तों क्षारीय बफर विलयन, आप लोग लिख लीजिए, ठीक है। तो देखिए दोस्तों क्षारीय बफर विलयन, क्षारीय बफर विलयन क्या होता है दोस्तों, सेम थोड़ा सा अपोजिट होता है किसके, अम्लीय बफर विलयन के। अम्लीय बफर विलयन में होता क्या था दोस्तों, यहाँ पर अपन लेते थे दुर्बल अम्ल, क्या लेते थे, दुर्बल अम्ल और प्रबल क्षार। यहाँ पर लेंगे दोस्तों दुर्बल क्षार और प्रबल अम्ल, ठीक है ना, कि कोई आपके पास दुर्बल क्षार है और प्रबल अम्ल है, इन दोनों को दोस्तों जब मिलाते हैं तो एक लवण मिलता है और जो विलयन के रूप में होता है दोस्तों उसे कहते हैं क्षारीय बफर विलयन। मतलब दोस्तों दुर्बल क्षार को प्रबल अम्ल के साथ मिलाने से हमें क्या मिलता है दोस्तों, क्षारीय बफर विलयन, है ना। दुर्बल क्षार है आपके पास और प्रबल अम्ल है, इन दोनों को मिलाते हैं दोस्तों तो बनता क्या है, बनता है दोस्तों क्षारीय बफर विलयन। एग्जाम्पल के तौर पे यदि बात करूं दोस्तों तो किसको मिलाया जाए, तो आपके पास अमोनियम क्लोराइड है, ठीक है, और दोस्तों दुर्बल क्षार क्या है, तो दुर्बल क्षार दोस्तों आपके पास है अमोनियम हाइड्रोक्साइड। इन दोनों को मिलाते हैं तो जैसे दोस्तों अमोनियम क्लोराइड का फार्मूला क्या होता है, एन एच फोर सी एल। जब ये अपघटित होता है तो एन एच फोर पॉजिटिव और सी एल निगेटिव होता है दोस्तों, ये अधिक आयनित होता है, ठीक है, ये अधिक आयनित होता है दोस्तों। और जो अमोनियम हाइड्रोक्साइड है ये कम आयनित होता है, ठीक है, ये कम आयनित होता है। अब होता क्या दोस्तों, ये कम आयनित होता है, जैसे ही कुछ अम्ल की मात्रा में इसमें मिलाते हैं, क्या मिलाते हैं, अम्ल, तो अम्ल मिलाने से दोस्तों एच पॉजिटिव आयन आता है और एक कम आयनित होता है इसलिए इसी से क्रिया करता है।
सॉरी सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा सही नहीं लिखा गया, H positive plus N H four O H और बनाता क्या दोस्तों, बनाता है N H four positive plus H two O बना देता है। जिससे दोस्तों होता क्या है कि जब भी अम्ल, अम्ल की मात्रा मिलाते हैं, ठीक है ना, अम्ल की मात्रा मिलाते हैं दोस्तों, तो अमोनियम हाइड्रोक्साइड की अधिक से क्रिया करके जल और अमोनियम आयन बना लेता है, जिससे दोस्तों इन दोनों की क्या होती है, सांद्रता में परिवर्तन नहीं होता, pH के मान में परिवर्तन नहीं होता। क्लियर है? तो ये दोस्तों आप लोग इसको इतना भी लिख देते हैं कि परिभाषा लिखेंगे और इसके बाद एग्जाम्पल लिख देंगे कि अमोनियम क्लोराइड और अमोनियम हाइड्रोक्साइड का मिश्रण है ना, जो आपके पास विलयन होता है, एक क्षारीय बफर विलयन का उदाहरण होता है। और जैसे यहाँ पर दोस्तों अम्लीय बफर विलयन में यहाँ इतना आप एग्जाम्पल लिख दें, एसिटिक अम्ल और सोडियम एसीटेट का मिश्रण, तो दोस्तों क्या कहलाएगा, अम्लीय बफर विलयन कहलाएगा और आपको बराबर नंबर मिल जाएंगे। ठीक है, तो फिर चलते हैं दोस्तों। अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन प्रेस करना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको इसी प्रकार मिलता रहे। मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।